सिवनी मालवा के बानापुरा के कृषक उपज मंडी में मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने हजारों की संख्या में आई लाडली बहना के जनसमूह को संबोधित करते हुए कहा, लाडली बहना योजना सिर्फ राशि के लिए नहीं, यह बहनों के सम्मान के लिए है। इससे बहनों के जीवन में बदलाव आ रहा है। महिला सशक्तिकरण का नया युग प्रारंभ हो रहा है। बहनों के हित में सरकार के द्वारा अनेक योजनाएं संचालित हो रही हैं। बचपन में मैं देखता था कि महिलाओं के साथ भेदभाव होता था, तब से मेरे मन में महिलाओं के हित में कार्य करने की बहुत इच्छा थी। मुख्यमंत्री बनने के बाद मैंने लाडली लक्ष्मी योजना शुरू की। प्रदेश में 45 लाख लाडली लक्ष्मी बन चुकी हैं। बेटी के शादी के लिए कन्यादान योजना शुरू की। पंचायत चुनाव व नगरीय निकाय में महिलाओं को 50 प्रतिशत आरक्षण दिया, जिससे पंचायतों व नगरों में महिलाएं सरकार चला रही हैं। इतना ही नहीं, मकान, दुकान और जमीन खरीदने पर रजिस्ट्री में बहनों के लिए एक प्रतिशत की छूट दी गई। इस दौरान उन्होंने दो सौ बासठ करोड़ से अधिक के विकास कार्यों का लोकार्पण और भूमि पूजन किया। उन्होंने कहा कि किसानों की सम्मान निधि अब दस हजार से बढ़ाकर बारह हजार होगी। पूर्व में केंद्र से छह हजार और प्रदेश सरकार से चार हजार रुपए मिलाए जाते थे, जिसे बढ़ाकर प्रदेश से भी अब छह हजार रुपए कर दिए गए हैं। कुल मिलाकर बारह हजार रुपए किसान सम्मान निधि किसानों के खाते में पहुंचेगी। कार्यक्रम का आभार सिवनी मालवा नगरपालिका अध्यक्ष रितेश कुमार जैन ने माना। इस दौरान बड़ी संख्या में जनप्रतिनिधि और अधिकारी उपस्थित रहे। सिवनी मालवा से संतोष चंदेल की रिपोर्ट।